नमस्कार, मैं अनुष्का, Bihari news में आपका स्वागत है। आज शाम तक की खबरों को जानने से पहले एक नजर डालते हैं अब तक की सुर्खियों पर। बारिश से उत्तर बिहार की कई नदियां आई उफान पर। PMCH में शुरू हुआ black fungus के मरीजों का इलाज। पूर्व मध्य रेलवे ने बढ़ा दी 10 स्पेशल ट्रेनों की परिचालन अवधि। अब घटिया राशन देने पर डीलर पर होगी कार्रवाई। देश भर में 46 दिनों के बाद आए कोरोना के सबसे कम मामले। तो आइए अब जानते हैं खबरें विस्तार से। पूर्व मध्य रेलवे ने बढ़ा दी 10 स्पेशल ट्रेनों की परिचालन अवधि। देश भर में कोरोना मामलों में स्थिरता आने के साथ ही अब यात्री धीरे धीरे ट्रेनों से यात्रा करने में मुखर हो रहे हैं। ऐसे में पूर्व मध्य रेलवे ने यात्रियों की सुविधा के मद्देनजर Pune और Chhatrapati Shivaji Maharaj Terminus से Danapur, Darbhanga और Bhagalpur के बीच वर्तमान में चलाई जा रही दस स्पेशल ट्रेनों की परिचालन अवधि को बढ़ा दिया है। इस संबंध में पूर्व मध्य रेल की CPRO Rajesh Kumar ने बताया कि ये सभी स्पेशल ट्रेनें पूरी तरह से आरक्षित हैं और यात्रा के दौरान यहां यात्रियों को कोविड 19 प्रोटोकॉल का पालन करना अनिवार्य होगा। इनमें zero one three three one Pune Danapur special चार सात ग्यारह और चौदह जून को Danapur के लिए, जबकि Danapur Pune स्पेशल पाँच आठ बारह और पंद्रह जून को खुलेंगी। वहीं zero one three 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 Pune Darbhanga special train तीन और दस जून को, जबकि Darbhanga Pune स्पेशल पाँच और बारह जून को खुलेंगी। इसके अलावा zero one three three five Pune Bhagalpur special छह और तेरह जून को, जबकि भागलपुर से Pune के लिए ट्रेन आठ और पंद्रह जून को खुलेंगी। वहीं zero one three six one Chhatrapati Shivaji Terminus Danapur special तीन और दस जून को खुलेंगी, जबकि ये ट्रेन Danapur से वहां चार और ग्यारह जून को खुलेगी। इसके साथ ही zero one three six three Chhatrapati Shivaji Terminus Darbhanga special train एक, आठ और पंद्रह जून को, जबकि Darbhanga से शिवाजी टर्मिनस जाने के लिए ये ट्रेन तीन, दस और सत्रह जून को खुलेगी। PMCH में शुरू हुआ black fungus के मरीजों का इलाज। सूबे बिहार में कोरोना से ठीक होने वाले मरीजों की संख्या बढ़ रही है, लेकिन कोरोना से रिकवर वालों में black fungus के मामले भी तेजी से बढ़ रहे हैं। इसे देखते हुए अब एम्स और आईजीएमएस के बाद राजधानी पटना के सबसे बड़े अस्पताल PMCH में भी black fungus के मरीजों का इलाज शुरू हो गया है। दो दिनों से अस्पताल में मरीज एडमिट भी होने शुरू हो गए हैं। इसके तहत अस्पताल की ईएनटी और आई वार्ड में सत्तर बेड का black fungus के लिए डेडिकेटेड वार्ड बनाया गया है, जहां फिलहाल आठ मरीजों का इलाज चल रहा है। वहीं एक मरीज की स्थिति गंभीर होने पर उसे पटना एम्स रेफर कर दिया गया है। बताते चले कि प्रदेश में black fungus के मामले काफी तेजी से बढ़ रहे हैं। शनिवार को प्रदेश में black fungus के 16 नए मरीजों की पुष्टि हुई, वहीं पांच मरीजों की मौत हो गई। इसके तहत पटना के PMCH और एम्स जैसे संस्थानों में दो दो मरीजों की इस फंगस की वजह से मौत हुई है, जबकि आईजीआईएमएस में black fungus से एक मरीज की मौत हुई है, जिसके बाद राज्य में black fungus से पीड़ितों की संख्या तीन सौ दस हो गई है। अब आम लोग भी कर सकेंगे रेल टिकट की बिक्री। रेलवे के टिकट की अब आम लोग भी बिक्री कर सकेंगे। इसके लिए आपको कोई परीक्षा या इंटरव्यू देने की झंझट नहीं होगी। दरअसल इसके लिए मालदा रेल मंडल से टिकट काटने को कॉन्ट्रैक्टर बहाल की कवायद शुरू कर दी गई है, जिसमें बिहार के भागलपुर रेंज के चार स्टेशनों को शामिल किया गया है। इसके तहत तीन वर्ष के अनुबंध पर स्टेशनों पर स्टेशन टिकट बुकिंग एजेंट के लिए टेंडर निकाल दिया गया है। इसके लिए सात जून तक आखिरी समय है। इसके तहत मालदा रेल मंडल के वरीय वाणिज्य प्रबंधक के नाम से आवेदन करना होगा, जिसके बाद 9 जून को निविदा के कागजात खोले जाएंगे। जिन लोगों का आवेदन हर तरीके से सही होगा उन्हें ही टिकट बेचने की जिम्मेदारी मिलेगी। टिकट काटने के एवज में संबंधित व्यक्ति को कमीशन के रूप में रुपए दिए जाएंगे। इससे यात्रियों को टिकट लेने में सहूलियत होगी, साथ ही घर बैठे बेरोजगार लोगों को रोजगार भी मिलेगा। सूबे के तीन लाख से अधिक ट्रांसपोर्टरों ने सरकार से की वाहन टैक्स माफ करने की मांग। लॉकडाउन का बड़ा असर राज्य के ट्रांसपोर्टरों पर ही पड़ा है और इससे राज्य के तीन लाख से अधिक ट्रांसपोर्ट मालिक व उनके कर्मचारी परेशान हैं। काम ठप होने के कारण लोन पर वाहन लेने वालों का किश्त देने में काफी परेशानी हो रही है। वहीं इसके साथ साथ वाहनों का फिटनेस शुल्क, परमिट शुल्क एवं रोड टैक्स का भुगतान करना उन्हें पड़ रहा है, जिसे लेकर अब All India Road Transport Workers Federation के महासचिव ने परिवहन सचिव को पत्र भेजकर ट्रांसपोर्ट मालिकों एवं मजदूरों के मदद देने की गुहार लगाई है। इसके तहत उन्होंने परिवहन अधिनियम दो हज़ार चार के तहत वाहनों के रोड टैक्स, परमिट शुल्क एवं गाड़ियों का फिटनेस शुल्क माफ करने का अनुरोध किया है। उन्होंने कहा कि सूबे में बाईस हजार ई रिक्शा, पचहत्तर हजार ऑटो रिक्शा, दो दशमलव एक पाँच लाख ट्रैक्टर, एक दशमलव आठ पाँच लाख ट्रक, पचहत्तर हजार मिनी बस, साठ हजार बसों में से दस लाख से अधिक कर्मचारी व मैकेनिक अपना जीवन यापन कर रहे हैं और कोरोना संक्रमण के दौरान इनके सामने भुखमरी की स्थिति पैदा हो गई है। इसलिए सरकार मजदूरों के तर्ज पर वाहन चालकों व कर्मियों को मुफ्त राशन दे। इसके अलावा फाइनेंसरों द्वारा की जाने वाली जोर जबरदस्ती पर भी रोक लगाने का अनुरोध किया गया है। बारिश से उत्तर बिहार की कई नदियां आई उफान पर। सूबे में मानसून से पहले ही नदियों के जल स्तर में वृद्धि होनी शुरू हो गई है। उत्तर बिहार में बीते दो दिन से हुई बारिश के कारण कई नदियां उफान पर है। इससे कई जगहों पर नदी पर बनाए गए चचरी पुल भी बह गए हैं। वहीं गंडक नदी का जलस्तर भी लगातार बढ़ रहा है। शनिवार को वाल्मीकि नगर गंडक बराज से अब तक का सर्वाधिक एक दशमलव तीन शून्य लाख क्यूसेक पानी छोड़ने के कारण गंडक दियारा में पानी फैलने लगा है। वहीं कोसी और बागमती में भी पानी का दबाव बढ़ा है। शिवहर के डुब्बा घाट में बागमती नदी का जलस्तर साठ दशमलव नौ शून्य मीटर पर पहुंच गया था, जो कि खतरे के निशान से मात्र अड़तीस सेंटीमीटर कम था। वहीं पश्चिमी चंपारण जिले में बारिश से गंडक सहित हरहा, मसान, सिंगा, भलुई, धमनाहा, रघिया, पंडई आदि पहाड़ी नदियां उफान पर है। बताते चले कि जलस्तर में वृद्धि होने से समस्तीपुर, Darbhanga, मधुबनी व सीतामढ़ी के कई ग्रामीण क्षेत्रों में पानी भर आया है। tejashwi के विधानसभा क्षेत्र में आपस में भिड़ गए राजद और जाप कार्यकर्ता। नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav के विधानसभा क्षेत्र के एक गांव मंसूरपुर में पप्पू यादव के समर्थक और आरजेडी समर्थकों के बीच बीते दिन जमकर बवाल कटा। दरअसल इस गांव में बीते एक महीने में कोरोना से सत्रह लोगों की मौत हो गई, जबकि गांव के मुखिया के पति का कहना है कि tejashwi yadav को जानकारी देने के बाद भी कोई भी यहां नहीं पहुंचा, जिसके बाद शनिवार को पप्पू यादव के समर्थकों ने उक्त गाँव में मेडिकल कैंप लगाया तो आरजेडी के समर्थकों ने बवाल काटा। जानकारी के मुताबिक शनिवार को ही स्वास्थ्य विभाग और जिला प्रशासन की टीम गांव का हाल जानने पहुंची तो ये लोग भड़क गए। लोग इस बात को लेकर नाराज थे कि जब इस गांव में पिछले दिनों मौत हो रही थी तब जिला प्रशासन ने उनकी सुध क्यों नहीं ली। अब जब पप्पू यादव की ओर से मेडिकल कैंप लगाया गया तो आरजेडी के समर्थक उपद्रव कर रहे हैं। आरजेडी समर्थकों और पप्पू यादव के समर्थकों में हाथापाई के साथ मारपीट भी हुई। गांव के लोगों के समझाने के बाद शांत हुए। इस मामलों में बीडीओ की पहल पर जांच की जा रही है। सीतामढ़ी में बागमती नदी पर बांस का बना पुल पानी में बहा। यास चक्रवात तूफान के कारण बीते दो दिनों से सीतामढ़ी में हो रही बारिश के चलते नदियों में अचानक जलस्तर बढ़ गया है, जिस कारण बीते दिन एक बड़ा हादसा होने से टल गया। दरअसल सीतामढ़ी के बेलसंड अनुमंडल क्षेत्र के चंदौली में बागमती नदी पर बने चचरी पुल से दर्जन भर से अधिक लोग आवागमन कर रहे थे, लेकिन अचानक तेज बहाव में यह बांस से बना पुल बहने लगा। इसका एक वीडियो भी सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रहा है, जिसमें दिख रहा है कि स्थानीय ग्रामीणों के लाख समझाने के बावजूद लोग नदी पार करना चाहते थे। हालांकि अच्छी खबर यह है कि इस हादसे में एक भी व्यक्ति की जान नहीं गई है। हालांकि पुल टूटने के बाद एक व्यक्ति नदी में डूब रहा था, लेकिन किनारे खड़े लोगों ने उसे सुरक्षित बचा लिया। इस क्रम में स्थानीय ग्रामीण ने बताया कि आपसी जनसहयोग से यह चचरी पुल हर वर्ष बनाया जाता है। बाढ़ आने पर प्रत्येक साल यह टूट जाता है। पुल के टूट जाने के बाद प्रखंड मुख्यालय से दर्जनों गांव का संपर्क टूट गया है। अब घटिया राशन देने पर डीलर पर होगी कार्रवाई। राज्य के जन वितरण राशन केंद्रों पर अगर डीलर घटिया क्वालिटी के अनाज देते हैं तो शिकायत मिलने पर उन पर कार्रवाई की जाएगी। इसके तहत खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग की मंत्री लेसी सिंह ने कहा है कि राशन कार्ड धारियों को घटिया या गुणवत्ताहीन अनाज देने की कोशिश की गई तो डीलर और अन्य दोषियों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। मंत्री ने संबंधित पदाधिकारियों को सख्त हिदायत दी है कि कहीं से भी घटिया अनाज आपूर्ति की शिकायत मिलने पर तत्काल चौबीस घंटे के अंदर अनाज बदलकर गुणवत्तापूर्ण अनाज डीलर को मुहैया कराई जाए, ताकि डीलर समयानुसार लाभार्थियों को अनाज की पूर्ति करा सके। इसके साथ ही उन्होंने राशन कार्ड धारियों सभी लाभुकों से भी अनुरोध किया है कि प्रति व्यक्ति निर्धारित मुफ्त राशन का ही उठाव करें। उन्होंने कहा कि गुणवत्तापूर्ण अनाज देने के लिए सरकार कृत संकल्पित है। तूफान से क्षतिग्रस्त फसलों का सरकार करवा रही है आकलन। बंगाल की खाड़ी में आई चक्रवाती तूफान यास के कारण राज्य में कई दिनों से जारी तेज हवा और भारी बारिश से खेती किसानी को काफी नुकसान पहुंचा है। वहीं आम, लीची जैसे फसलों को भी क्षति पहुंची है, जिसे लेकर कृषि मंत्री अमरेंद्र प्रताप सिंह ने कहा है कि राज्य सरकार सभी जिलों में फसल क्षति का आकलन करवा रही है। इसके अनुसार किसानों को सहायता पर उचित निर्णय लिया जाएगा। ये बातें कृषि मंत्री ने बीते दिन confederation of all India trades CAT के वर्चुअल संवाद में कही। इसके तहत उन्होंने कहा कि कृषि उत्पाद और इससे जुड़े सामग्रियों के व्यापारियों की समस्याओं का शीघ्र निदान कराया जाएगा। इस दौरान शहद उत्पादन, रासायनिक खाद की कीमतें निरंतर बढ़ने, वाट काटा लाइसेंस नवीकरण में दिक्कतों, लॉकडाउन के दौरान व्यापारियों के साथ पुलिस की ज्यादती और किसानों की उपज का उचित मूल्य नहीं मिलने का मामला भी रखा गया, जिस पर मंत्री ने सभी की समस्याओं को सुनते हुए इसके शीघ्र निदान का आश्वासन दिया। यास तूफान ने कटिहार में दिखा दिया 33 साल पुराना बाढ़ का मंजर। बंगाल की खाड़ी में उठे चक्रवाती तूफान यास ने बिहार के पूर्वी जिलों को काफी नुकसान पहुंचाया है। इसकी जद में कटिहार जिला तो बुरी तरह से आ गया, जहां गुरुवार से हुई मूसलाधार बारिश ने चारों तरफ जल जमाव की स्थिति पैदा कर दी। बारिश से शहर के हालात को देखकर लोगों ने कहा कि उन्नीस सौ सतासी में जो दृश्य कटिहार शहर की दिखाई दे रही थी, वह दृश्य आज फिर तैंतीस साल के बाद देखने को मिला है। लगातार हुई बारिश के कारण शहर के अधिकांश घरों व दुकानों में पानी घुस गया। वहीं कई मुख्य सड़कें भी कमर भर पानी से लबालब भरी रही। वहीं कृषि विज्ञान केंद्र के मौसम वैज्ञानिक के अनुसार शुक्रवार को जिले में औसतन दो सौ एक दशमलव पाँच तीन एम एम बारिश हुई। वहीं ऐसी संभावना जताई जा रही है कि अगले कुछ दो तीन दिनों तक मूसलाधार बारिश होगी। दूसरी तरफ मूसलाधार बारिश से कटिहार सेमापुर को जोड़ने वाली हवाई अड्डे के निकट बनी सड़क पर रन कट होने से सड़क कट गई, जिसके कारण लोग जिला मुख्यालय नहीं पहुंच पा रहे हैं। एम्बुलेंस विवाद में खबर दिखाने पर ईटीवी भारत के संवाददाता पर हुआ एफआईआर दर्ज। सरकारी व्यवस्था की पोल खोलने वाली खबर दिखाना एक बार फिर लोकतंत्र के चौथे स्तंभ को महंगा पड़ गया है। बीते दिन बिहार के बक्सर जिले के चर्चित एम्बुलेंस मामले को दिखाने पर ईटीवी भारत के संवाददाता उमेश पांडे पर एफआईआर दर्ज की गई है। ये एफआईआर बीजेपी नेता और बक्सर विधानसभा के पूर्व प्रत्याशी परशुराम चतुर्वेदी ने दर्ज कराई है। इसके तहत बीजेपी नेता परशुराम चतुर्वेदी ने उमेश पांडे पर धमकाने, केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे और बीजेपी की छवि धूमिल करने समेत कई गंभीर आरोप लगाए हैं। इस खबर के बाद राज्य में सियासी हंगामा मच गया। दरअसल ईटीवी भारत ने इस सवाल के साथ खबर बनाया था कि हद हो गई, केंद्रीय स्वास्थ्य राज्य मंत्री ने दो बार नहीं चार बार किया एक ही एम्बुलेंस का उद्घाटन, जिसके बाद चैनल ने केंद्रीय स्वास्थ्य राज्य मंत्री अश्विनी चौबे का पक्ष भी जानने के लिए फोन कर उन्हें कई बार जानना चाहा, लेकिन दूसरी तरफ से कोई भी जवाब नहीं आया। वहीं जब विवाद ने तुल पकड़ा तो पार्टी के स्थानीय नेता इस खबर को लेकर सफाई देने के लिए आगे आए, जिसके बाद ईटीवी भारत के खबर के अनुसार उनके द्वारा बक्सर के ईटीवी भारत संवाददाता उमेश पांडे पर एफआईआर दर्ज कर दिया गया है। पटना में मिली नौवीं शताब्दी की कुबेर की मूर्ति। बिहार की राजधानी पटना में नौवीं शताब्दी में बनी धन के देवता भगवान कुबेर की एक मूर्ति एक मंदिर से मिली है। यह मंदिर तारामंडल से सटे हनुमान जी का था। दरअसल आम लोग इस मूर्ति की खासियत की पहचान नहीं कर पा रहे थे, इसलिए यह मूर्ति मंदिर के पीछे पेड़ के नीचे लंबे समय से रखी हुई थी। इसी बीच पटना संग्रहालय के पुरातत्वविद शंकर सुमन के वहां से गुजरने के क्रम में नजर पड़ने पर उन्हें इस खास मूर्ति की पहचान हो गई, जिसके बाद बिहार संग्रहालय से कुछ और पुरातत्वविद पहुंचे। वहीं जांच पड़ताल के बाद पाया गया कि यह मूर्ति पूरा अवशेष है, जिसके बाद मंदिर के सेवक को इसकी खासियत के बारे में बताने पर उन्होंने खुद इस मूर्ति को पटना म्यूजियम ले जाकर दान कर दिया। हालांकि अब तक यह मालूम नहीं चल सका है कि मूर्ति यहाँ कैसे पहुंची। भगवान कुबेर की यह मूर्ति आगे से कुछ खंडित हो गई है। यह मूर्ति काले पत्थर की है। फिलहाल इसे पटना म्यूजियम में लाकर सुरक्षित रखा गया है। tejashwi ने नीतीश सरकार पर लगाया कोरोना जांच में फर्जीवाड़े का आरोप। बिहार में कोरोना के प्रतिदिन के आ रहे आंकड़ों में लगातार मामलों में कमी दिख रही है, वहीं मौत के आंकड़ों में भी कमी आ रही है। मगर नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav ने एक बार फिर इन आंकड़ों पर ही सवाल उठा दिया है और जांच को लेकर सरकार पर हमला बोला है। tejashwi yadav का कहना है कि सरकार ने वास्तविक जांच और कोरोना से मौत के आंकड़ों को छिपाने का काम किया है। उन्होंने कहा कि निजी अस्पतालों में कोरोना की जाँच किट बेची गई है, जाँच के अभाव में कोरोना से लोगों की जानें गई, लेकिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को इसकी कोई परवाह नहीं है। इस संबंध में उन्होंने एक ट्वीट भी किया जिसमें पिछले साल का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि पिछले साल की तरह इस बार भी वास्तविक जांच और मौतों के आंकड़ों को छिपाने का घोटाला किया गया है। हालांकि आपको बता दें कि एक दैनिक अखबार की रिपोर्ट के मुताबिक 70% लोगों को डेढ़ महीने बाद एंटीजन टेस्ट की रिपोर्ट भेजी गई, जिसका परिणाम सिर्फ 15 मिनट में ही आता है। कोरोना की पहली लहर के समय में भी बिहार में बड़े पैमाने पर कोरोना टेस्टिंग में घोटाला उजागर हुआ था। अब दूसरी लहर में भी यही देखने को मिल रहा है।
ऋषभ पंत के ऊपर छाया दिल्ली कैपिटल्स की कप्तानी छिन जाने का खतरा। आईपीएल सीजन 14 के बाकी बचे मैचों का आयोजन सितंबर अक्टूबर में यूएई में होने जा रहा है। वहीं इस बीच दिल्ली कैपिटल्स ने ऋषभ पंत को तगड़ा झटका देने की तैयारी कर ली है। रिपोर्ट्स की माने तो ऋषभ पंत को कप्तानी से हटाया जा सकता है और श्रेयस अय्यर को फिर से कप्तान बनाया जा सकता है। दरअसल कंधे की सर्जरी की वजह से ही अय्यर आईपीएल के चौदहवें सीजन से बाहर हो गए थे। अगस्त तक अय्यर की पूरी तरह से फिट होने की संभावना है। चूंकि टूर्नामेंट के अठारह सितंबर से शुरू होने की संभावना है, इसलिए अय्यर की टीम में वापसी का रास्ता पूरी तरह से साफ होता दिख रहा है। वहीं स्पोर्ट्स टुडे की रिपोर्ट के मुताबिक आईपीएल के यूएई शिफ्ट होने पर श्रेयस अय्यर की टीम की कमान संभालते हुए नजर आएंगे। देश भर में छियालीस दिनों बाद आए कोरोना के सबसे कम मामले। देश भर में कोरोना के मामले इन दिनों औसतन दो लाख से कम आ रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग द्वारा जारी ताजा आंकड़ों के मुताबिक बीते 24 घंटे में कोरोना के एक लाख पैंसठ हजार पाँच सौ तिरपन नए मामलों की पुष्टि हुई है। वहीं इस दौरान तीन हजार चार सौ साठ मरीजों की जांच ली गई है। वहीं इस दौरान दो लाख छिहत्तर हजार तीन सौ नौ लोग कोरोना से रिकवर भी हुए हैं, जिसके बाद देश भर में कुल एक्टिव केस इक्कीस लाख चौदह हजार पाँच सौ आठ हो गई है। वहीं अगर बात हम अपने बिहार की करें तो बिहार में बीते दिन के बीते चौबीस घंटे में एक हजार चार सौ इक्यानवे नए कोरोना मामले आए हैं। वहीं इस दौरान पाँच हजार एक सौ अड़सठ लोग ठीक भी हुए हैं, जिसके बाद बिहार में कोरोना के एक्टिव मरीजों की संख्या इक्कीस हजार चौरासी हो चुकी है। वहीं अच्छी खबर यह है कि बिहार में मामले कम आ रहे हैं और रिकवरी रेट बढ़े हैं, जो कि बढ़कर छियानवे दशमलव दो नौ फीसदी हो चुका है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है कि आपके अनुसार आपके आसपास के राशन केंद्रों में कोरोना काल में मुफ्त सरकारी राशन मिल रहा है या नहीं? आप अपने जवाब हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं और बिहार से जुड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए जुड़े रहे Bihari news के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।